एक धने जंगल में रहती थी एक परी जिसका नाम था चांदने वो जंगल के सभी जीव जन्तों की देखभाल करती थी एक दिन जंगल में घूनते हुए उसे एक सुन्दर सी बच्छे मिली एक सुनहरे रंकी थी उसे देखकर चांदनी दन रह गई अरे इतनी प्यारी बच्छी जंगल में कहां से आ गई उसने उसका नाम सोना रखा सालों बीड गए और सोना एक खूबशूरत लड़की बन गई उसकी त्वचा सोने की तरह चमकती थी और उसके बाल काले मोती जैसे थे जंगल के सभी जीव उसे बहुत प्यार करते थे चांदनी को अपने बेटी पर बहुत गर्व था एक दिन अचानक सोना बीमार पड़ गई उसकी तबियत दिन बदिन बिगड़ती जा रही थी जंगल के सभी जीव परिशान थे चांदनी ने जड़ी बूटियों का प्रयोग किया लेकिन कोई पाइदा नहीं हुआ आखिर मेरी बेटी को क्या हो गया है? कोई दवा, कोई तोटका, क्यों नहीं काम कर रहा? तबी एक दिन जंगल में एक युवक आया उसका नाम था राहुल वो एक जड़ी बूटी शास्त्री था उसने सोना की बीमारी के बारे में सुना तो उसकी मदद करने के लिए तयार हो गया वो कई दिनों तक सोना का इलाज करता रहा अंथ में उसकी मेहनत रंग लाई और सोना ठीक हो गई राहुल और सोना की दोस्ती फ्यार में बदल गई वे शादी कर खुशाल जीवन जीने लगे चांदनी भी बहुत खुश थी कि उसकी बेटी को इतना अच्छा जीवन मिला और इस तरह जंगल की परी की कहानी एक सुन्दर प्रेम कहानी में बदल गई उस से खुशा सुन्दर